हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है? मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो बहुत ही अमेजिंग यूज़फुल होने वाला है आपके लिए, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसी एप्लीकेशन बताऊंगा जिसके पांच काम हैं और बहुत ही यूज़फुल एप्लीकेशन है, ठीक है। तो ये एप्लीकेशन Download करने से पहले इस एप्लीकेशन के काम देख लीजिए आप, अगर आपको अच्छे लगेंगे तो आप इस एप्लीकेशन को ज़रूर Download करना। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा और 101% इस ऐप को सभी लोग जो है इंस्टॉल करेंगे। तो ये ऐप क्या है, बेसिकली इसका काम क्या है और कैसे इसको यूज़ करें, Download कैसे करें, पूरा मैं आपको यहाँ पे डिटेल में बताऊंगा। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech Channel. तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो बेसिकली ये एप्लीकेशन, इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा। Download करने से पहले इस एप्लीकेशन का आप काम देख लीजिए, ठीक है। ये इस तरह की एप्लीकेशन है, ठीक है। तो इसको जब फर्स्ट टाइम आप ओपन करेंगे तो ये परमिशन मांगेगा, आपने इसको परमिशन दे देनी है, ठीक है। तो फर्स्ट, फर्स्ट काम क्या है इसका, मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट काम यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप कहीं होटल में गए हैं, कहीं रुके हैं, तो क्या होता है कई बार किसी भी होटल में जो एक स्पाई कैमरा होता है ना, वो लगा होता है, ठीक है, कुछ होटल्स में, ठीक है। तो आप डिटेक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे स्पाई कैमरा है या नहीं है। वो कैसे, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। हम यहाँ पे हिडन कैमरा में यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है। इसका काम क्या है मैं आपको दिखाता हूँ। फॉर एग्जांपल ये कोई हिडन कैमरा है, ठीक है। ये हिडन कैमरा लगा हुआ आपका कहीं भी होटल में, तो मैं सारे स्कैन करूँगा दोस्तों ये कैमरा यहाँ पे स्कैन हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। मतलब कि हिडन कैमरा यहाँ पे फाइंड आउट हो चुका है। ये तो मोबाइल का कैमरा है, लेकिन कोई भी कैमरा होगा वो इसे स्पाई कर लेगा, ढूंढ लेगा, ठीक है, समझिए। उसी तरह जैसे फॉर एग्जांपल मैं फ़ोन को सीधा करता हूँ, फिर मैं यहाँ पे इसके ऊपर कैमरा लगाता हूँ। जैसे तो यहाँ पे, यहाँ पे भी यहाँ पे कैमरा यहाँ पे फाइंड आउट हो रहा है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे कैमरे को यहाँ पे फाइंड कर लिया इसने, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सेंसर वगैरह हैं वो भी कैमरे की तरह उनको भी फाइंड कर लिया। मतलब कि जो भी कैमरा होगा हिडन, वो छिपा हुआ कैमरा, वो इसे फाइंड कर लेगा, ढूंढ लेगा ये एप्लीकेशन, ठीक है, समझ गए। उसके बाद जो नेक्स्ट फीचर है वो है हिडन ऐप्स का, ठीक है। यहाँ पे हिडन ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो हिडन ऐप्स पे क्या होता है, कई बार आपके डिवाइस में हिडन ऐप्स इंस्टॉल रहती हैं जो कि आपको शो नहीं होती है, लेकिन जब आप हिडन ऐप्स पे जाएंगे तो आपको सभी एप्लीकेशन यहाँ पे शो हो जाएंगी जो हिडन रहेंगी, ठीक है, जो आपके फ़ोन के लिए डेंजरस है, ठीक है। तो उसके बाद Dangerous App परमिशंस, अगर आपने अपने डिवाइस में जितनी भी एप्लीकेशंस हैं,
तो जैसे ही मैं Dangerous App, ऐप परमिशन पे यहाँ पे क्लिक करूँगा तो इससे क्या होगा, आपको पता चल जाएगा कि आपने किस एप्लीकेशन में डेंजरस परमिशंस दी हैं। तो मैंने यहाँ पे फेसबुक में यहाँ पे मैंने जैसे कि ऐप परमिशन दी, यहाँ पे contacts, audio, camera, location, calendar, accounts. तो यहाँ पे आप इसे डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पे डिलीट पे जाएंगे तो यहाँ पे आप फेसबुक को भी उड़ा सकते हैं, या फिर कोई और एप्लीकेशन है, या फिर आप यहाँ पे जाके परमिशन को जो है जो आपने परमिशन दी है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने, तो इसको यहाँ पे जैसे कैलेंडर की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, डोंट अलाउ, ठीक है। वैसे ही आप कैमरा डोंट अलाउ, जितनी भी परमिशन आपने एक्स्ट्रा दी है उसको यहाँ पे आप रिमूव कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैंने नियर बाई डिवाइस, इसको मैं यहाँ पे डोंट अलाउ यहाँ पे कर दूँगा, ठीक है। उसी तरह स्टोरेज, तो इसको आप डोंट अलाउ कर सकते हैं, ठीक है। जो आपने यहाँ पे अननेसेसरी परमिशन यहाँ पे दी है आपने इस एप्लीकेशन को, तो इससे आप भी सेफ़ रहेंगे और आपका डिवाइस भी और आपका डाटा भी सेफ़ रहेगा। इस तरह आप ये हाइड कर सकते हैं। उसी तरह आता है हमारा माई वाईफाई। तो अगर आपका यहाँ पे लगता है कि अगर आपने जो वाईफाई आपने कनेक्ट किया है तो वो सिक्योर है, लेकिन कई बार होता है कि आपका वाईफाई ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाता है किसी अननोन सर्वर के साथ, तो वो भी आपको यहाँ पे पता चल जाएगा। इससे आपका डिवाइस भी हैक नहीं होगा। फिर डिटेक्टर का ऑप्शन आता है यहाँ पे, तो यहाँ पे आप डिटेक्ट कर सकते हैं, मतलब कि जो भी एप्लीकेशन आपने यहाँ पे Download की है उनसे जो आपके डिवाइस में ऐड आ रही है, ऐड आती है ना, कई बार आप सोचते हैं कि ऐड आती है, तो यहाँ पे आप उन एप्लीकेशन यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं, फिर डिलीट कर सकते हैं अगर आप नहीं चाहते कि वो एप्लीकेशन आपकी काम की नहीं है, क्योंकि आपके डिवाइस में अननेसेसरी एड्स वगैरह आती हैं, तो आप उस एप्लीकेशन यहाँ पे रिमूव कर सकते हैं, ठीक है, समझ गए। उसी तरह जो हमारा एक और फीचर यहाँ पे जो है लास्ट वाला ऐप वाला, तो ऐप वाले में जाएंगे तो आप यहाँ पे बूस्टर का ऑप्शन मिलता है, आप बूस्ट कर सकते हैं अपने डिवाइस को, ठीक है। तो ये आपकी मेमोरी यहाँ पे रिलीज़ हो जाएगी। फिर डाटा वाले ऑप्शन में आप चेक कर सकते हैं कि आप कितना डाटा आज आपने यूज़ किया है, ठीक है। जैसे सेवेंटी सेवन एम बी मैंने यूज़ यहाँ पे किया है टुडे, ठीक है। उस तरह आप क्लीन भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आप आपके डिवाइस में अननेसेसरी एप्लीकेशन है, उसमें डाटा है, कैचेस हैं, तो आप उसे यहाँ पे जाके क्लीन भी कर सकते हैं। प्रोसेस में जाएंगे तो आपको यहाँ पे जो एप्लीकेशन आपकी प्रोसेस में रहेगी बैकग्राउंड में, उसको आप किल भी कर सकते हैं। इस तरह किल करेंगे, यहाँ पे तो कोई भी एप्लीकेशन नहीं है, जो भी एप्लीकेशन होगी आप उसे किल कर सकते हैं, उससे आपका डिवाइस भी फास्ट होगा। तो ये एप्लीकेशन के कुछ ज़रूरी काम थे जो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहता था। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।